नमस्का कर्यासे में गुरु गराम के सदर पुलिस थाने में तैनात, ASI मुकेशचन और ASI ताराचन का जनम दिन था और उस जनम दिन के मौके पर जो सदर थाने के SHO है नवीन पराशन वो खुद मौके पर केक लेकर पोचे जहां पर इन दोनों पुलिस कर्मियों की डूटी थी और वही पर इनका होसला अफजाई करते हुए इस तरह से उनका केक कटवा कर उनका जनम दिन मनवाया वाकई में एक अच्छी तस्वीर है जो ब्लैक टीशिट में आपको नजर आ रहे है ये सदर थाने के SHO नवीन पराशर है और जो आपको ये शक्स केक काटते हुए नजर आए ये ताराचन है जिनका आज जनम दिन है इनकी खुशी का कोई ठिकाना नहीं ये भी एक परिवार है साथ में ड्यूटी करते हैं और पिछले तकरीबन 50 दिनों से ज़ादा का समय हो चुका है साथ में सब लोग रह रहे हैं साथ में ड्यूटी करते हैं अलग अलग नाकों पर ड्यूटी है लेकिन आप देखिए कि हमने तस्वीरे देखी गुरुगराम में पुलिस ने अलग अलग लोगों के जिनके जनम दिन थे चाहे वो चोट चोटे बच्चे हों चाहे बुजुर्ग हों उनके जनम दिन उनकी एनिवर्सरी सेलिबरेट करने के लिए उनके घरों पर केक पहुचाए लेकिन पुलिस वाले अपने जो साथी है उनकी भी होसला अफजाई कर रहे हैं और जहां पर उनकी डूटी है वहां पर पहुँचकर उनको केक दे रहे हैं और उनका जनम दिन सेलिब्रेट कर रहे हैं। वाकई में एक अच्छी तस्विर है। अब आपको सुनवाते हैं जिनका जनम दिन है ताराचन उनका क्या कहना है और सदर थाने के एसचो नवीन पराशर का क्या कहना है इस बारे में। सभी यहां ड्यूटी पर लगे हुए हैं ताओ देवला स्टेडियम के हमारी ड्यूटियां हैं तो थाने में हमारे पास समय नहीं था, तो हमने सोचा भी इनका भड़े मना जया ताकि इनका बड़े मनाया है ताकि इनका ओर थ्रा मनोबल उच्छा होए और अपनी ड्यूटी अच्छी तरह निमा सके, क्योंकि हम सारे प्रिवार से भी दूर हैं अपने परिवार को छोड़कर अपने सगे संबंदियों को छोड़कर ये लोग हमारे लिए लगतार सड़कों पर ड्यूटी कर रहे हैं खुशियां इनकी भी है परिवार इनका भी है लेकिन देखिये कि अपने साथियों के साथ 50 दिनों से घर नहीं गए हैं और वहीं पर अपना जनल दिन celebrate कर रहे हैं एक अच्छी तस्वीर है एक खुशी की तस्वीर है और इनका होसला अफजाई हम लोगों को भी करने चाहिए इसलिए हम बार-बार अपनी खबरों में हमारे देश में लगातार लोगों को अपनी चपेट में ले रही हैं उस महामारी के दोरान ये लोग सड़को पखड़े होकर हमारे लिए डूटी कर रहे हैं हमारी इस खबर को आप लोग शेर भी कर दीजेगा ताकि जादा से जादा लोगों के पास सही जानकारी सही समय पर पहुँच पाए अपने कमेंट करके भी आप इस खबर के बारे में अपनी राय हमें दे सकते हैं नमस्कार